नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। गुजरात विधानसभा चुनावों का सियासी दंगल अब लगातार दिलचस्प होता जा रहा है। एक तरफ नेताओं का वार पलटवार का दौर जारी है, तो वहीं लगातार aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal की जुबानी जंग जो है वो लगातार तेज हो रही है और इस बीच केजरीवाल मुश्किल में भी फंसे हुए हैं। दरअसल एक बार फिर दिल्ली के मुख्यमंत्री और aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal Gujarat के दौरे पर है। पंजाब के मुख्यमंत्री के साथ वो गुजरात के वडोदरा पहुंचे, लेकिन वहां जिस तरह से वो चार्टर्ड प्लेन से उतरे उसको लेकर अब एक बार फिर BJP लगातार aam aadmi party और केजरीवाल पर निशाना साध रही है और केजरीवाल को ये याद दिलाया जा रहा है कि किस तरह से bhagwant mann ने हाल ही में ये कहा था कि उनके पास तो फोन का रिचार्ज करने तक के पैसे नहीं हैं, लेकिन अब इन चार्टर्ड प्लेन के पैसे का कौन भुगतान कर रहा है, ये सवाल अब लगातार BJP दाग रही है। दरअसल BJP के तमाम नेताओं ने arvind kejriwal की चार्टर्ड प्लेन से उतरते हुए तस्वीरें शेयर की हैं और पूछा है कि दरअसल कुछ दिन पहले तक aam aadmi party के पास फोन का रिचार्ज करने तक के पैसे नहीं थे, लेकिन अब चार्टर्ड प्लेन से यात्राएं हो रही हैं और एक या दो नहीं बल्कि लगातार arvind kejriwal चार्टर्ड प्लेन से ही गुजरात पहुंच रहे हैं और तमाम राज्यों में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। चार्टर्ड प्लेन से वो वापस दिल्ली लौटते हैं। तो इस तरह से लगातार ये चुनावी खर्चा आखिर कौन इसका भुगतान कर रहा है? क्या पंजाब और दिल्ली का जो पैसा है वो इस तरह से गुजरात विधानसभा चुनाव में aam aadmi party चुनाव प्रचार में लुटा रही है? ये तमाम सवाल हैं जो BJP नेताओं की ओर से दागे गए हैं और लगातार केजरीवाल से ये पूछा जा रहा है कि जो केजरीवाल ये कहते हैं कि वो आम आदमी हैं और जो केजरीवाल 2013 में ये कहते थे कि आखिर rahul gandhi या BJP के नेताओं का इन चार्टर्ड प्लेन का खर्च कौन वहन करता है, इसका जवाब उन्हें जानना है। लेकिन आज जब वही सवाल उनसे पूछा जाता है कि आखिर आपके चार्टर्ड प्लेन का खर्चा कौन दे रहा है, क्योंकि दिल्ली और पंजाब दोनों ही राज्य वित्तीय संकट का सामना कर रहे हैं, वहां कर्मचारियों को वेतन नहीं मिल रहा है और एक तरफ चुनावी यात्राएं एक के बाद एक हो रही हैं। किस तरह से पंजाब और दिल्ली का जो जनता के लिए जो विकास परियोजनाओं के लिए जो फंड है वो किस तरह से चार्टर्ड प्लेन में लुटाया जा रहा है, ये तस्वीरें बताने के लिए काफी है। और यही वजह है कि BJP के तमाम नेताओं ने arvind kejriwal पर निशाना साधा है। इसी कड़ी में दिल्ली BJP के सांसद जो हैं प्रवेश साहिब सिंह, उनकी तरफ से ट्वीट किया गया है और चार्टर्ड प्लेन से केजरीवाल की जो उतर रहे हैं उसकी तस्वीर शेयर की है और लिखा है कि नीली शर्ट पहनकर प्राइवेट प्लेन से उतर रहा ये आदमी arvind kejriwal है, जिनके पास फोन रिचार्ज तक के पैसे नहीं होते, लेकिन चार्टर्ड प्लेन में चलने के लिए खूब पैसे हैं। फिर भी कुछ लोगों को लगता है कि ये युग पुरुष है, ये जो है निशाना केजरीवाल पर साधा गया है। इसके अलावा BJP के नेता हरीश खुराना ने भी ट्वीट किया है और लिखा है कि हम आम आदमी हैं जी, हम हर बार चार्टर्ड प्लेन में ही चलते हैं जी। इस तरीके से तंज कसा गया है। वहीं BJP के नेता राजेश भाटिया ने भी ट्वीट किया है और लिखा है कि अभी कुछ दिन पहले तक लाखों के फोन में रिचार्ज के लिए पैसा नहीं था और अब चार्टर्ड प्लेन में यात्राएं हो रही हैं। नौटंकी करने में Arvind Kejriwal नंबर वन है। इस तरह से उन्होंने बड़ा हमला बोला है। आपको ये बताते हैं कि हाल ही में जो पंजाब के मुख्यमंत्री हैं bhagwant mann, वो गुजरात में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उस जनसभा में arvind kejriwal भी मौजूद थे और bhagwant mann ने ये कहा उस दौरान कि हमने किसी को पैसे देकर नहीं बुलाया है, हमारे पास तो फोन में रिचार्ज तक के पैसे नहीं हैं। आ, उन्होंने ये भी कहा कि दरअसल केजरीवाल को मैंने एक बार फोन किया, फोन कट हो गया, उसके बाद केजरीवाल ने भी कॉल बैक नहीं किया। उन्होंने भी ये कहा कि पैसा नहीं है तो वो कॉल बैक नहीं कर सकते। इस तरह का जो बयान था उनका सामने आया था और सवाल उस वक्त भी उठे थे कि जो लाखों के फोन जो है अपनी जेब में लेकर घूमते हैं केजरीवाल, जो कि चार्टर्ड प्लेन में यात्राएं करते हैं, ये आखिर क्या फोन का रिचार्ज करने के लिए भी पैसे नहीं हैं या फिर सिर्फ गुजरात की जनता को बेवकूफ इस तरह से बनाया जा रहा है कि ताकि अपने पक्ष में उन्हें किया जाए। जिस तरह से अहमदाबाद में पहुंचकर केजरीवाल सियासी नौटंकी करते हैं और ये जिद करते हैं कि वो अहमदाबाद में ऑटो में सवार होकर ही ऑटो वाले के घर खाना खाने के लिए पहुंचेंगे, लेकिन वहीं चुनावी यात्राएं जो हैं वो चार्टर्ड प्लेन से हो रही हैं, तो दोगुला चेहरा जो है केजरीवाल का वो लगातार बेनकाब हो रहा है और इस पूरी सियासी बयानबाजी का दौर गुजरात में जारी है। इस साल के आखिर में गुजरात में विधानसभा चुनाव होने हैं और इस बीच जो गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं विजय रूपानी, उनका बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि गुजरात में सातवीं बार BJP की सरकार बनेगी, ये दावा उनकी तरफ से किया गया है। दो तिहाई से ज्यादा बहुमत पार्टी को मिलेगा। गुजरात की जनता को हमारे नेतृत्व पर पूरा भरोसा है। aam aadmi party की गुजरात में स्वीकृति नहीं है, आपके वादों में जनता का भरोसा नहीं है। ये बड़ा बयान उनकी तरफ से दिया गया है, जहां aam aadmi party पर भी हमला बोला गया है। तो इस तरह से केजरीवाल लगातार घिर रहे हैं और जो bhagwant mann ये कहते हैं कि हमने किसी को पैसे देकर इस जनसभा में नहीं बुलाया है, लेकिन वहीं कुलजीत सिंह चहल जो कि BJP के नेता हैं राजधानी दिल्ली में, उनका एक वीडियो उन्होंने शेयर किया है जिसमें aam aadmi party जो लगातार जनसभाएं वहां कर रही हैं, जो रोड शो कर रही हैं, जो तिरंगा यात्रा निकाल रही हैं, उसमें जो लोग शामिल हो रहे हैं उनका वो वीडियो है और उसमें एक व्यक्ति और वो दावा कर रहा है कि मध्य प्रदेश से लोगों को इस जनसभा में शामिल होने के लिए बुलाया गया है। तो ये पूछा जा रहा है कि आखिर मध्य प्रदेश से आपको यहाँ क्यों बुलाया गया है गुजरात में इन तमाम जनसभाओं और साथ ही रोड शो में शामिल होने के लिए। तो उनका ये कहना है कि वो यहाँ आए हैं और गुजरात की जनता जो कि aam aadmi party के फेवर में है वो आने वाले वक्त में मध्य प्रदेश में aam aadmi party के लिए पहुंचेगी। तो इस तरह से aam aadmi party जो है वो भीड़ एकत्रित कर रही है। किस तरह का ये तमाम हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, साफ तौर पर इन तमाम खुलासों से समझा जा सकता है। और यही वजह है कि केजरीवाल लगातार सवालों के घेरे में है, क्योंकि एक तरफ वो नेताओं के चार्टर्ड प्लेन में घूमने पर सवाल उठाते हैं, लेकिन जब यही सवाल उनसे पूछा जाता है तो वो चुप्पी साध लेते हैं। और एक तरफ bhagwant mann ये दावा करते हैं कि लाखों के फोन में आ, उनका मोबाइल रिचार्ज नहीं है, लेकिन वही केजरीवाल चार्टर्ड प्लेन में घूमते हैं, उस पर जवाब नहीं है। एक तरफ अहमदाबाद में वो ऑटो में बैठकर नौटंकी करते हैं, वहां सिक्योरिटी लेने से इनकार कर देते हैं, लेकिन यही केजरीवाल राजधानी दिल्ली में सिक्योरिटी दी जाए वरना प्रधानमंत्री इस्तीफा दे दे अपने पद से, इस तरह का ड्रामा ये दिल्ली विधानसभा में करते हैं। तो ये तमाम आ, कह सकते हैं डिफरेंस है जो कि दिल्ली और गुजरात में arvind kejriwal में ही देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि दिल्ली में सत्ता में आ चुके हैं, गुजरात में सत्ता में आने की कोशिश जारी है। और ये तमाम सियासी नौटंकी फिलहाल arvind kejriwal की गुजरात में देखने को मिल रही है, जहां दिल्ली और पंजाब जैसे राज्यों में जनता बेहाल है, जहां कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं मिल रहा है, वहीं केजरीवाल गुजरात में इस तरह से न सिर्फ चुनावी रेवड़ियां बांट रहे हैं, बल्कि चार्टर्ड प्लेन से पंजाब के मुख्यमंत्री के साथ एक के बाद एक तमाम यात्राएं कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।